Bigg Boss season OT two पर क्या कहा dipika kakar ibrahim ने और किस कंटेस्टेंट्स को कर रही हैं सपोर्ट और किसे चाहती हैं विनर देखना। dipika kakar ibrahim को तो आप जानते ही होंगे जो कि टीवी सीरियल में काम करती हैं और उसके बाद में बिग बॉस के घर में जाकर एक बार विनर भी रह चुकी हैं। dipika kakar ने क्या कहा कंटेस्टेंट्स के बारे में और किस कंटेस्टेंट को विनर देखना चाहती हैं। बिग बॉस के घर में जो है अब फाइव टॉप कंटेस्टेंट्स ही बचे हैं और उनमें से दो फाइनल लिस्ट में जा रहे हैं, वो है एल्विश यादव और फुकरा इंसान। ये दो कंटेस्टेंट्स के बीच में जो है किसी एक को ही ट्रॉफी मिलेगी। और dipika kakar ने क्या कहा इन दोनों के बारे में। dipika kakar ने कहा है कि दोनों ही यूट्यूबर हैं, एल्विश यादव भी और अभिषेक फुकरा इंसान भी यूट्यूबर है और दोनों की फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी है। और ये पहला बिग बॉस सीजन है जिसमें यूट्यूबर जो है वो कंटेस्टेंट्स बने हैं। और dipika kakar ने कहा है कि वो भी अब इसी प्लेटफॉर्म में है, यूट्यूब के प्लेटफॉर्म में है, तो वो चाहती हैं कि एल्विश यादव या फिर फुकरा इंसान में से कोई भी एक जीते, बस यूट्यूबर जीतना चाहिए ताकि आगे जो भी यूट्यूबर्स हैं उनको बिग बॉस के घर में जाने का मौका मिले।
परेशान हो रही थी देख देख के देख देख के you know बहुत खराब लग रहा था।
तो dipika kakar ने यही कहा है कि वो चाहती हैं कि दोनों में से कोई भी एक जीते, चाहे एल्विश यादव या फिर फुकरा इंसान। वैसे आप लोग किससे चाहते हैं जीतने के लिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।